हेलो दोस्तो दोस्तो जमुहेंड कश्मीर सुर्ष सेलेक्शन बोड की तरफ से इग्जामिनेशन और एड्मिट कार्ड को डाउनलोड करने के बारे में एक बड़ी अपडेट आई है आज की दोस्तो s召से पहले मैं आपको बताने चाहूंगा कि किस किस पोस्त का इग्जामिनेशन आज हो होने वाला है जो के रेट्न एग्जामिनेशन रहेगा और कौन सी एडविटीजमेंट ये रहने वाली है तो वीडियो को सिभी के साथ आप शियर जुरूर करें तो दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन नमबर 6 of 2020 और 1 of 2021 के अंडर टेबल बाई के जो पोस्ट निकाले गए थे उनका एग्जामिनेशन होने वाला है इसके अलावा नोटिफिकेशन नमबर 4 of 2020 बाइंडर की पोस्ट निकाली गी है इसका एग्ज 2020 इसमें वेटर और रूम बेरर की पोस्ट निकाली गी थी इनका भी एग्जामिनेशन होने वाला है नोटिफिकेशन नमबर 4 of 2020 पीबी एक्स ऑपरेटर इसके अलावा 2021 में कतीब और इसके बाद 6 of 2020 आप देख पा रहे होंगे तो इसमें टेलेफोन ऑपरेटर की पोस्ट निकाली गी थी 4 of 2020 में आप देख पा रहे होंगे जूनियर ग्रेडर और रुक औवर सीर काई ग्साइमिनेशन होने वाला है आगे आप देख पा रहे होंगे 2021 के अंडर कैमरा मैन की पोस्ट निकाली गी थी 6 of 2020 में orderly की पोस्ट निकाली गी थी again 6 of 2020 में चोकिदार की पोस्ट निकाली गी थी इसके बाद 1 of 2021 तो इसमें assistant simmerman जो है इसकी पोस्ट निकाली गी थी और इसका जो examination है याने इन सभी पोस्ट का जो examination है वो 19th May 2024 को लिया जा रहा है जो बच्चे हैं वो अपना-पना admit card इन पोस्ट के लिए 13th May 2024 से download कर सकते हैं शाम के 4 बजे से दोस्तो साथ में यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले यह जुरूर कहना चाहूंगा कि अगर आप साल 2023 के पूरे 12 months की current affairs की PDF पाना चाहते हैं इसके अलावा साल 2024 के अभी तक के जो months गुजरे हैं up to May के current affairs की complete PDF पाना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें नीचे comment section में आपको number मिलेगा उस पे आप हमें whatsapp कर सकते हैं यह सारे PDF चैन दोस्तों आपको सिर्फ 99 रुपीज में available कर दिये जाएंगे इसमें तमाम तरह के जो PDF हैं साल 2023 के 12 months की यह current affairs की PDF रहेंगे इसके अलावा दोस्तों इसमें साल 2024 के अभी तक क current affairs की complete PDF रहने वाली है only 99 रुपीज में यह हम आपको available कर देंगे important बात यहाँ पर दोस्तों यह है अगर किसी भी बच्चे को admit card को download करने में कोई issue आ रहा है उसको admit card download नहीं हो रहा है तो वो jkssb के in numbers पे jkssb को call कर सकता है या फिर इस वाले email address पे jkssb को email कर सकता है 13 से ले और तक तो दोस्तों बाकी जो instructions हैं जो कि admit card से related हैं कि आपकी इस तरह admit card को download कर सकते हैं वो पूरा procedure इसमें दिया गया है तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो को करता हूँ and उमीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छे लगी होगी अगर वीडियो अच्छे लगी तो मैं मिलनका आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care